Audio Jungle.
तो आज हम इसी टॉपिक के बारे में पूरा डिटेल से समझेंगे और ट्रिक के साथ समझेंगे। जैसे Saumya, welcome to DOSAR CLASSES। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आपको बस एक लाइन ध्यान रखना है, एक लाइन याद रखना है, उसकी भी मैं ट्रिक क्लास में बताती हूँ, ठीक है। Kilo hecto deca you deci centi milli, kilo hecto deca deci centi milli, ठीक है। अब अगर आपको यूनिट की जगह मीटर रखना है, डिस्टेंस नाप रहे हो तो मीटर रख लो, ग्राम नाप रहे हो यानी किलोग्राम कर रहे हो तो ग्राम रख लो, और अगर कैपेसिटी ले रहे हो तो लीटर रख लो, ठीक है। तो ये तीनों के लिए अप्लाई होगा। अगर आपको पढ़ना है मीटर अप्लाई कर रहे हो यूनिट, तो क्या करोगे, kilometre sorry kilo hecto decametre, metre एक बार लगाओगे, डेसी सेंटी मिलीमीटर। अगर ग्राम यूज़ कर रहे हो तो kilo hecto deca gram deci centi milligram, ठीक। अगर लीटर लगा रहे हो तो kilo hecto deca litre deci centi millilitre, ठीक। तो इस तरह से आप इसको एक लाइन लर्न कर लो, आपको सब लर्न हो जाएगा, ठीक है। अब कैसे इसको डिवाइड करते हैं ये देखते हैं। अब हमें लेंथ की किसी यूनिट का Conversion करना है, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम वही लाइन लिखेंगे जो हमने अभी लर्न की, ठीक। Kilo hecto decametre deci centi millimetre, ये हमने लाइन लिख ली, ठीक। अब हमें ये लाइन में एक चीज़ पता होनी चाहिए कि बिगर यूनिट होती है हमेशा स्टार्टिंग में और लास्ट तक चली जाती है वो स्मॉलर यूनिट की तरफ टर्न करती है, ठीक है। तो किलोमीटर से छोटा होता है हेक्टोमीटर, हेक्टोमीटर से छोटा होता है डेसीमीटर, डेसीमीटर से छोटा होता है मीटर, और मीटर के बाद डेकामीटर और फिर सेंटीमीटर, देन मिलीमीटर। मतलब सीरीज एक बनती चली जाती है बड़े से लेके छोटे क्रम तक, यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर में सीरीज बन रही है यहाँ पर, ठीक है। अब हमको बिगर यूनिट से अगर स्मॉलर यूनिट की तरफ टर्न करना है तो हमें हमेशा मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक। अगर हम स्मॉलर यूनिट से बिगर यूनिट की तरफ टर्न कर रहे हैं तो हमें हमेशा डिवाइड करना होगा, ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। अब अगर क्वेश्चन है वन किलोमीटर इक्वल टू कितने मीटर होते हैं, ठीक है, तो हमें पहले तो देखना है क्वेश्चन में क्या-क्या यूनिट दे रखी है। पहले तो किलोमीटर दे रखा है, देन मीटर दे रखा है, तो हमें किलोमीटर को होल्ड कर लिया यहाँ पर, ये किलोमीटर हमारा है, इसको होल्ड कर लिया। दूसरा मीटर दे रखा है, मीटर को हमने होल्ड कर लिया, ठीक है। अब क्या करना है, हमें देखना है कितने जंप के बाद मीटर है। तो देखो पहले किलोमीटर से हेक्टोमीटर में आए वन जंप, फिर डेसी डेकामीटर में आए, उसके बाद टू जंप, फिर थ्री मिली सॉरी मीटर में आ गए, ठीक। तो तीन जंप करने के बाद मीटर में आए। जब थ्री जंप किया है तो थ्री ज़ीरो बढ़ाएँगे, ठीक है। वन हमें अपने आप से लिखना है तो वन लिखा हमने और वन टू थ्री जंप किया, ठीक है। तो वन किलोमीटर इक्वल टू हो गया थाउजेंड मीटर।
सिंपल है है ना। अब चलो डिवाइड करके देखते हैं। अगर हमको चाहिए, अगर पूछ लिया, उल्टा पूछ लिया, वन मीटर इक्वल टू कितना किलोमीटर, ठीक, तो फिर भी हमें वही करना है। क्या करना है, देखना है पहले कौन कौन यूनिट क्वेश्चन में दे रखा है। मीटर दे रखा है, किलोमीटर दे रखा है। अब हमने यहाँ पे होल्ड किया किलोमीटर को भी और मीटर को भी। अब हमें क्या करना है, जंप को उल्टी लगानी है, पीछे की तरफ जंप करना है, ठीक। पहले हम आगे की तरफ जंप कर रहे थे, जब बिगर से स्मॉलर पूछा गया था तो हम आगे की तरफ जंप किए, और जब स्मॉलर से बिगर पूछा गया तो हमें पीछे की तरफ जंप लगानी है। तो क्या किया, वन टू थ्री जंप। तो क्या किया हमने, अब पीछे की तरफ जंप लगाएंगे तो उसको लिख देंगे हम सारे ज़ीरो नीचे, तो हम कर देंगे वन बाय वन, और कितने जंप लगाए, थ्री जंप, तो वन टू थ्री जंप लगाए, तो आंसर हो गया हमारा वन बाई थाउजेंड किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है, ठीक है। अब डिवीज़न की ज़रूरत कैसे होती है हमें, तो हमें स्मॉलर यूनिट से जब लार्जर यूनिट की तरफ जाना है तो लिखा जाता है डिवाइड में, ठीक है। अब अगर दूसरा क्वेश्चन देखें, अगर मान लो दे रखा है one, one kilometre equal to कितने सेंटीमीटर, तो क्या करना है हमको, होल्ड किसको करना है, एक तो किलोमीटर को होल्ड करना है, दूसरा सेंटीमीटर को होल्ड करना है। यहाँ हमने किलोमीटर को होल्ड किया और इधर देखा सेंटीमीटर बहुत दूर है, यहाँ होल्ड किया। अब हमें जंप करना है, ठीक। तो क्या किया, one two three four five jump के बाद मिल रहा है सी सेंटीमीटर, ठीक। तो हमने सीधे वन लगाया और one two three four five zero लगा दिया सेंटीमीटर, ये हो गया Conversion, ठीक है। अब अगर हमको पीछे जाना है, ठीक है, अगर यही पूछ लिया जाए वन सेंटीमीटर में कितने किलोमीटर होते हैं, ठीक, तो क्या करना है, फिर भी यही करना है। क्या किया हमने, सेंटीमीटर को होल्ड किया, किलोमीटर को होल्ड किया, यहाँ पे सेंटीमीटर है, यहाँ किलोमीटर है, यहाँ जंप करना स्टार्ट किया। कैसे जंप करेंगे, उल्टी जंप करेंगे, ठीक। तो सेंटीमीटर से one two three four five jump, क्या करना है हमको, वन बाई में लिखना है, वन बाय क्या हो जाएगा, one two three four five, ठीक। तो क्या हो गया, one centimetre equal to one by one zero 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 kilometre. कितना हो गया, one tens hundred thousand ten thousand lakh, मतलब वन लाख किलोमीटर हो गया हमारा वन सेंटीमीटर इक्वल टू, ठीक है। तो ये हो गया। अभी देखो फिर से दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। अगर पूछ लिया कि वन सेंटीमीटर में कितना मीटर होता है, तो क्या करना है, हमको सेंटीमीटर होल्ड करना है और मीटर होल्ड करना है। सेंटीमीटर हमारे यहाँ है, मीटर यहाँ है। पूछा किधर से गया है, सेंटीमीटर क्या है, छोटा है, स्मॉलर यूनिट है और मीटर बिगर यूनिट है। तो हमें क्या करना है, उल्टी जंप लगानी है। तो वन टू जंप लगाया हमने, तो क्या लिखा हमने, तो one centimetre equal to one by one और कितने जंप लगाए, टू, तो वन टू ज़ीरो बढ़ गया। तो ये आ गया हमारा one kilometre equal to one by hundred metre. ठीक है, अब अगर हमको करना है वन सेंटीमीटर इक्वल टू कितने मिलीमीटर, ठीक है, तो देखो कौन सी दे रखी है यहाँ पर यूनिट, सेंटीमीटर दे रखी है और मिलीमीटर दे रखी है। तो सेंटीमीटर को होल्ड किया और मिलीमीटर को होल्ड किया। अभी क्या करना है, हमें आगे की तरफ जंप लगानी है क्योंकि सेंटीमीटर बिगर यूनिट है और मिलीमीटर स्मॉलर यूनिट है। तो क्या किया हमने, वन जंप लगाया। ठीक, अब वन जंप में तो पहुंच गया मिलीमीटर के पास, तो क्या करेंगे, वन और वन ज़ीरो बढ़ा दी, तो क्या आ गया, ten millimetre. One centimetre equal to ten millimetre. तो इस तरह से आप कोई भी यूनिट का Conversion कर सकते हो। ठीक है, अगर आपको यहाँ पर ग्राम लेना है मान लो, ठीक है, वेट का निकालना है Conversion, तो इसी जगह आप मीटर की जगह ग्राम लिख दिए और हर एक मीटर की जगह आपको सिर्फ ग्राम ही लिख देना है। ठीक है, तो ये हो गया आपका, यहाँ पर हो जाएगा किलोग्राम और यहाँ हो जाएगा ग्राम, यहाँ हो जाएगा ये, फिर आगे सारी यूनिट हो जाएगा, यहाँ मिलीग्राम हो जाएगा। ठीक है, ये सारे ग्राम हो जाएंगे। तो क्या करना है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर पूछ लिया वन ग्राम इक्वल टू कितने मिलीग्राम, तो क्या आप बताओगे, तो वन ग्राम कहाँ है हमारा, यहाँ पे है। मिलीग्राम कहाँ पे है, यहाँ पे है। तो कितना हमें पहुँचना है, one jump, two jump, three jump. Three jump करने के बाद हम पहुँचे मिलीग्राम में, तो क्या हो गया, one zero zero zero, three zero बढ़ गए मिलीग्राम। आंसर आ गया हमारा one gram equal to thousand milligram. ठीक है, अगर हमको उल्टी जंप लगानी है, यानी स्मॉलर यूनिट से बिगर यूनिट पूछ रहे हैं, मान लो अगर कह रहा है वन ग्राम इक्वल टू कितना किलोग्राम, तो क्या किया हमने, किलोग्राम को होल्ड किया और ग्राम को होल्ड किया। किलोग्राम कहाँ होगा, यहाँ होगा, ग्राम कहाँ होगा, यहाँ होगा। अब जंप कैसी लगेगी, उल्टी लगेगी कि सीधी लगेगी, उल्टी जंप लगेगी। मीटर्स, क्योंकि यहाँ पर ग्राम पूछा है, ठीक, ग्राम से किलोग्राम में गया है, तो यहाँ हमने लगाया था ग्राम, यहाँ पर लगाया था किलोग्राम। तो यहाँ से जंप किए वन टू थ्री जंप, ठीक, तो वन बाय हो गया वन और कितने ज़ीरो बढ़ेंगे, वन टू थ्री जंप लगाई हमने, तो क्या हो गया, one gram is equal to one by thousand kilogram. ठीक, अब अगर आपको लीटर में Conversion करना है, ठीक है, कैपेसिटी Conversion करना है, तो क्या करोगे आप, मीटर की जगह लीटर लगा दो, ठीक है, हर जगह आप लीटर लगा दो, ठीक है, हो गया kilo litre, hecto litre, deca litre, milli litre, ठीक है, तो इस तरह से आपके लीटर में Conversion हो जाएंगे। तो क्वेश्चन अगर आ गया कि वन लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं, एमएल होते हैं, ठीक है, तो क्या करोगे आप, कौन सी क्वांटिटी दे रखी है, लीटर दे रखी है और मिलीलीटर दे रखी है, तो मीटर यानी कि लीटर को आप ऐसे होल्ड करोगे और मिलीलीटर को होल्ड करोगे। मिलीलीटर कहाँ है, यहाँ है मिलीलीटर, इसको होल्ड किया आपने, तो क्या करना है आपको, जंप करनी है। कैसे जंप करनी है, ये आ गई आपकी लार्जेस्ट यूनिट है, ये स्मॉलर यूनिट है। लार्ज यूनिट की तरफ से स्मॉल यूनिट की तरफ जंप करना है तो हमें करना है वन टू थ्री जंप लगाया हमने, तो क्या लिखेंगे, one zero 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 T three times लिख दिया हमने, तो क्या आ गया एम एल, ठीक है, one litre is equal to one thousand M L हो गया। अगर उल्टा पूछ लिया जाए, अगर पूछ लिया जाता है one M L equal to कितना लीटर, तो क्या करना है, लीटर दे रखी है और मिलीलीटर दे रखी है, हमें मिलीलीटर को होल्ड करना है, लीटर को होल्ड करना है, ठीक है, यहाँ हम लीटर कर देते हैं। अब जंप कैसे करनी है, चूँकि हमें एम एल पहले दे रखा है तो इसका मतलब स्मॉलर यूनिट को चेंज करना है, तो हम उल्टी जंप करेंगे, यहाँ से वापस गए वन टू थ्री टाइम्स गए, ठीक है, तो क्या हो जाएगा one M L equal to one by one, पहले तो हमने ये किया, फिर कितना जंप लगाया, वन टू थ्री जंप लगाया, हो गया litre, one by thousand litre, ठीक है। तो इस तरह से हम Conversion कर सकते हैं, ठीक है। इसके बेस्ड क्वेश्चन आप करके देखिए, बिल्कुल ईजी लगेंगे अब आपको, ठीक है। अब हम वो ट्रिक बताने जा रहे हैं, अब आपको वो स्लोगन बताने जा रहे हैं जिसके थ्रू आप इस पूरी लाइन को भी लर्न कर सकते हो। कैसे, किलो मतलब किंग, हेक्टो मतलब हेनरी, और डेका मतलब डजेंट, और यूनिट मतलब यूजुअली, देसी मतलब ड्रिंक, सेंटी मतलब चॉकलेट, मिल्क, मिली मतलब मिल्क, ठीक है। अब देखो हम कैसे स्लोगन बनाते हैं, King Henry doesn't usually drink chocolate milk, ठीक है। अब देखो के से हो जाएगा किलो, किलो, एच से हो गया हेक्टो, और डिसेंट से हो गया, डजेंट से हो गया आपका डेका, यूजुअली से हो गया यूनिट, और ड्रिंक से हो गया डेसी, चॉकलेट से हो गया सेंटी, मिल्क से हो गया मिली, ठीक है। तो आपको बस, आपको बस तुरंत से रटना है King Henry doesn't usually drink chocolate milk, ठीक है। बस इतना लर्न करना है आपको, पूरी लाइन लर्न हो गई और उस लाइन में कितने सारे Conversion आपके बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप पूरे Conversion कंप्लीटली कर सकते हो, ठीक है। आज के लिए इतना ही, thank you.